शौर्य, ये आपको होमवर्क मिला हुआ है, ये आपको कंप्लीट करना है, ठीक है?
Yes ma'am. Yes ma'am.
तो इसमें करना क्या है, ये कुछ हिंदी के क्वेश्चंस हैं, ठीक है?
Yes ma'am.
You can say worksheet, इसको worksheet भी हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है?
T D
फर्स्ट क्वेश्चन देखो, जो भाषा के काम है, क्वेश्चन क्या है? जो भाषा के काम है उनके आगे टिक यानी कि सही का निशान लगाना है, और जो भाषा के काम नहीं है उनके आगे क्रॉस का टिक लगाना है, यानी कि सही और गलत का निशान लगाना है।
जो भाषा के काम है।
हम आपको क्वेश्चन जो है वो एक्सप्लेन करेंगे, आपको इसका आंसर हमें लिख के देना है। जब कोई मिस्टेक होगी उसके बाद हम आपको बताएंगे कि कहाँ पे गलत है और कहाँ पे सही है, ठीक है।
सही है।
पढ़ना, सुनना, छींकना, सोना, गाना, लिखना। सबसे पहली बात, भाषा तुमको पता है किसे कहते हैं, क्या होती है?
यस मैम। मैम जो
भाषा तीन प्रकार की होती है, मौखिक भाषा, लिखित भाषा और सांकेतिक भाषा। मौखिक भाषा क्या है? जहाँ पे हम किसी भी चीज़ को बोल कर बताते हैं, जैसे
पर लिखित भाषा जो बोल नहीं सकते वो लिख के लिखते हैं।
लिखते हैं, हाँ। और सांकेतिक जिसमें इशारा करके बताते, जैसे कहते हैं ना चुप रहो, तो ऐसे हम लोग लिप्स पे हाथ रख के बताते हैं ना, ऐसे सांकेतिक भाषा होती है।
Yes ma'am.
तो इसमें अभी आप हमको टिक करके बताएंगे, हम नहीं बताएंगे, ठीक। ग्यारह स्वरों और तैंतीस व्यंजनों के अलावा कुछ अन्य वर्ण भी हिंदी वर्णमाला के सदस्य हैं। कोई चार अन्य वर्ण लिखो। जो छोटा आ से ज्ञा तक हम लोग पढ़ते हैं, तो तैंतीस व्यंजन के बाद कुछ वर्ण होते हैं।
Yes ma'am.
संयुक्त व्यंजन हमने तुमको अभी रिसेंटली पढ़ाया है ना, तो वो आपको चार लिखने हैं उसमें से, ठीक है।
Yes ma'am.
नीचे दिए गए शब्दों में रंगीन अक्षरों की मात्रा बदलकर नए शब्द बनाओ। जैसे यहाँ पे देखो कि ला लिखा हुआ है, ठीक है, तो रंगीन यानी कि देखो सारे वर्ड्स ब्लैक से लिखे हैं, यहाँ पे रंगीन क्या है, का, का में छोटी की मात्रा है। अब इसमें कोई और भी मात्रा लगा सकते हो, क्या लगाओगे?
लाकी।
लाकी कैसे होगा? का में बदलना है, ला में कोई चेंजेस नहीं करना है। आप इसको केला कर सकते हो, का पे एक ही मात्रा।
मैम लौकी।
आप मेरी बात नहीं समझ रहे हो बेटा, ला में कोई चेंजेस नहीं करोगे, लौकी लिखोगे तो ला में ओ की मात्रा हो जाएगी ना, तो ये नहीं करना है। का पर का, का को ही चेंज करना है। जैसे का में छोटी की मात्रा है तो आपको इसमें ए की मात्रा लगा दो, जैसे केला, ठीक है।
Yes ma'am.
बैल है तो इसको बी ल बिल हो सकता है। जैसे खील है तो खा को चेंज कर सकते, ए की मात्रा लगाओ, जैसे खेल, ठीक है। गान है तो गिन, ठीक है। रेत है तो क्या हो जाएगा,
रेत
रेल, रेल नहीं होगा क्योंकि रेत लिखा हुआ है ना, री, रित, ठीक है, रीत हो सकता है, बड़ी की मात्रा लगा दो।
मैम मार का मोर।
मोर, जो कलरफुल लेटर है उन्हीं को चेंज करना है, सबको चेंज नहीं करना है, ओके। उसके बाद देखो वर्णों को सही क्रम में जोड़कर शब्द बनाओ। जैसे है ठा ई मी, इसको क्या बनाओगे?
मिठाई।
हाँ, ला स गी, पानी किसमें पीते हो?
गिलास।
हम्म, फिर उसी तरीके से ली म छी,
छ
ट्राई करो।
मछली।
हाँ, चू या ही, यस।
चुईया।
फिर दो दो नाम लिखो, दिन के दो नाम लिखो, जैसे सोमवार, मंगलवार। पशु, पशु का भी नाम कोई दो लिखो।
हाथी हो चिड़िया।
चिड़िया, पक्षी, चिड़िया मत लिखो, वहाँ पे पशु का नाम लिखना था।
पक्षी हो शेर। पक्षी हाथी हो शेर।
हाँ, पक्षी,
चिड़िया हो बुलबुल।
बुलबुल। फिर है पुल्लिंग को सही स्त्रीलिंग से मिलाओ, जैसे नाना का पिता,
नानी। माता।
हाँ, मोर, मुर्गा।
मोरनी। मुर्गी।
हम्म, अब ये ये पेज आपको पूरा कंप्लीट करना है, ठीक है। उसके बाद हम इसमें चलते हैं। फिर क्या है, बताओ एक या अनेक, ये एक है कि अनेक है?
एक।
और ये कुर्सियाँ,
अनेक।
ये पेड़, हाँ, सूरज, ओके।
अनेक। एक।
सही विशेषण शब्द भरकर वाक्य पूरे करो। आइसक्रीम होती है,
आइसक्रीम मीठी होती है।
शहद होता है।
शहद
शहद कैसा होता है? शहद कभी खाया है? मीठा होता है, ठीक है।
शहद मीठा।
आसमान होता है,
आसमान नीला होता है।
पत्ते होते हैं।
पत्ते हरे होते हैं।
उल्टे अर्थ वाले शब्द लिखो। उल्टे अर्थ वाले मतलब अपोजिट वर्ड। ऊंचा का अपोजिट, लंबा, अंदर, गंदा।
नीचे। छोटा। बाहर। साफ़।
ओके, चित्र देखकर खाली स्थान भरो, ठीक है। ये देखो चित्र दिया, चित्र एक दिया गया है, इसमें क्या है, एक पेड़ है, सूरज है, चिड़िया है, एक घर बना हुआ है, दो बाल्टी हैं, तीन बच्चे हैं, सभी के हाथ में पिचकारी है, गेंद है, वो सॉरी गुब्बारा है। तो इसी से रिलेटेड तुम्हें ये लिखना है। पेड़ के पीछे से निकल रहा है, क्या निकल रहा है?
सूरज।
कुछ बच्चे खेल रहे हैं,
कुछ बच्चे होली खेल रहे हैं।
गुड। एक बच्चे के हाथ में है।
गुब्बारा।
बच्चे में रंग भरकर एक दूसरे पे फेंक रहे हैं।
बच्चे पिचकारी में रंग भर के एक दूसरे पर फेंक रहे हैं।
ओके, सब बच्चे बहुत हैं,
सब बच्चे
बहुत खुश हैं।
सब बच्चे बहुत खुश हैं।
सो ओके फ्रेंड्स, मैंने इसको सारे क्वेश्चन समझा दिए हैं। जब भी ये कर लेगा मैं फिर आप लोगों को दिखाती हूँ।